हेलो हेलो नमस्कार, आप क्या हाल चाल मेरे प्यारे बच्चे, आप सभी का स्वागत है आपके बेहतरीन से YouTube channel Thakur sir academy पे। ठाकुर सर आपके सामने हाजिर हो चुके हैं आज फिर से एक नया वीडियो लेकर के, जिसके अंदर में हम लोग आज डिस्कस करने वाले सेमेस्टर वन वाले बच्चों के लिए हायर ट्रिग्नोमेट्री जो कि यूनिट वन है उसका प्यारा सा लेक्चर। इस लेक्चर के अंदर में हम लोग क्या डिस्कस करने वाले हैं सर, De Moivre's theorem के ऊपर प्रॉब्लम्स डिस्कस करने वाले हैं, problems on De Moivre's theorem. De Moivre's theorem actually में हायर ट्रिग्नोमेट्री का आपका सबसे पहला चैप्टर, अभी कहा जाए तो सेकंड चैप्टर है, है पहला चैप्टर पोलर रिप्रेजेंटेशन है। तो उसके अंदर में क्वेश्चंस थोड़ा ज्यादा हैं, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस वगैरह जो कहते हैं आप, उसमें थोड़ा ज्यादा है। तो हम क्या कर रहे हैं, इसको अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में बांट करके आपके सामने पेश कर रहे हैं। थोड़े थोड़े क्वेश्चंस करके हम लोग काम करेंगे, मतलब कुछ भी क्वेश्चंस करेंगे हर एक लेक्चर में। तो हमने तीन चार पार्ट में इसको बांटा है, तो हम पार्ट बाय पार्ट डिस्कस करने वाले हैं। आज हमारा पहला पार्ट है और आप सभी को बताते चले कि अगर आप हमारे यूट्यूब पर पढ़ाए हुए लेक्चर्स पसंद कर रहे हैं तो आपको इसका पीडीएफ नोट्स चाहिए होगा, तो आप हमारे इसी प्यारे से ऐप Thakur Sir Academy, जिस नाम से हमारा यूट्यूब चैनल है उसी नाम से हमारा ऐप भी उपलब्ध है। इस ऐप को डाउनलोड करें और यहाँ पर यूट्यूब पर पढ़ाए गए सारे पीडीएफ नोट्स, यूट्यूब पर क्या आपको जो भी बुक्स का पीडीएफ नोट्स चाहिए वो यहाँ पर उपलब्ध मिल जाएगा फ्री ऑफ कॉस्ट में। पीवाईक्यू आपको फ्री ऑफ कॉस्ट में मिल जाएगा उपलब्ध हमारे इसी ऐप के ऊपर में। और यूट्यूब पे जो भी क्लासेस चलती है वो आपको उसका जो पीडीएफ है वो फ्री ऑफ कॉस्ट में मिल जाएगा। अदरवाइज आप चाहते हैं कि कोई पेड कोर्स करें इलेवन ट्वेल्व या बीएससी का, तो वो आप कर सकते हैं। लाइव कोर्सेज, रिकॉर्डेड कोर्सेज दोनों ही फॉर्मेट अवेलेबल है कोर्स, और हर एक कोर्स के अंदर में डेमो लेक्चर अवेलेबल है। अगर आप चाहे परचेज करना तो पहले डेमो देख लीजिए, पसंद आए तब आगे परचेज कीजिएगा। और किसी भी तरह की इंक्वायरी अगर चाहिए आपको, किसी तरह का कोर्स के रिगार्डिंग बातचीत करना है तो हमारे इस हेल्पलाइन नंबर nine one triple five four five one double seven पे कॉल या व्हाट्सअप करके ले सकते हैं। अब हमारे पास सबसे पहला क्वेश्चन है De Moivre's theorem का, एक्स आर बराबर में कॉस पाई बट्टा टू का पावर आर प्लस में आयोटा साइन पाई बट्टा टू का पावर are दिया हुआ है और हमें प्रूफ करना है एक्स वन एक्स टू से लेके x one x two x three से लेके अप टू इनफाइनाइट तक का प्रोडक्ट माइनस वन होगा। अब कहानी यहाँ पर ये है, कहानी अब यहाँ पर ये है भाई साहब कि हमारे पास में एक्स आर का वैल्यू दिया हुआ है, एक्स आर का वैल्यू दिया हुआ x R is equal to में कॉस पाई बट्टा में टू का पावर are और फिर प्लस में आयोटा साइन पाई बट्टा टू का पावर are. कुल मिला के बात ये है, बहुत बढ़िया है। अब x one x two x three सबका प्रोडक्ट करना है, तो ऐसा है इसका मतलब sir x one into x two into x three इस प्रकार से चलना है अप टू इनफाइनाइट तक। इसका मतलब एक्स वन का मतलब हुआ कॉस पाई बट्टा टू आप प्लस का आयोटा साइन पाई बट्टा टू। यस सर, बिल्कुल सर, क्योंकि हमने आर के जगह पर एक रखा है, ये पावर एक एक हो जाएगा तो भैया टू ही लिखेंगे, चलेगा, कोई आपत्ति नहीं। इसी प्रकार से अगर हम चलेंगे पावर टू लेकर के तो हमारे पास मतलब आर के जगह पर हम दो रखने वाले हैं, आर के जगह दो रखेंगे तो ये हो जाएगा टू का स्क्वायर और प्लस में आयोटा इंटू साइन पाई बट्टा में टू का स्क्वायर। इसी प्रकार से आगे चलेंगे तो हमारे पास थ्री रखेंगे, एक्स थ्री के लिए थ्री रखेंगे, यानी कि कॉस लिखेंगे यहाँ पर से कॉस पाई बट्टा टू का पावर थ्री अब प्लस में आयोटा इंटू साइन पाई बट्टा टू का पावर थ्री। इस प्रकार से आप इसको लिख सकते हैं। और ये प्यार मोहब्बत आपका जाएगा कहाँ तक सर, इनफाइनाइट तक। ये प्यार मोहब्बत इनफाइनाइट तक। तो आपको याद होगा De Moivre's Theorem में हमने आपको कहा था एक फार्मूला याद रखना, क्या याद रखना कि कॉस कॉस का कॉस प्लस आयोटा साइन का बहुत सारा अगर प्रोडक्ट दिया होगा तो प्रोडक्ट के केस में एंगल्स को हम लोग क्या करेंगे, ऐड करेंगे। इसका मतलब यहां से हम ये लिख सकते हैं sir cos cos pi by two है फर्स्ट एंगल, फिर सेकंड एंगल अपने पास में पाई बाई टू का स्क्वायर है, हर एंगल है अपने पास में पाई बाई टू का पावर थ्री है, इस प्रकार से अप टू इनफाइनाइट तक है। अब प्लस में आयोटा इंटू में साइन पाई बट्टा में पाई बट्टा में टू लिखा हुआ है, प्लस में पाई बट्टा टू का स्क्वायर लिखा हुआ है, प्लस में पाई बट्टा टू का पावर थ्री लिखा हुआ है। इस प्रकार से कहानी आगे अप टू इनफाइनाइट तक चलेगा। और अगर हम बात करेंगे इसमें तो हम ऐसा कह सकते हैं कि भाई साहब कि ये जो दिया हुआ है ना ये जीपी सीरीज बना रहा है, लेकिन उससे पहले एक काम कर लो प्यारा सा कि कॉस पाई बट्टा टू कॉमन ले लो, पाई बट्टा टू हम कॉमन ले लेंगे तो हमारे पास क्या मामला हो जाएगा, पाई बट्टा टू कॉमन लेने के बाद हमारे पास क्या मामला हो जाएगा सर, ये हो जाएगा सर वन प्लस में वन बाई टू प्लस में वन बाई टू अब प्लस में वन बाई टू का पावर टू, इसी प्रकार से ये चलेगा अप टू इनफाइनाइट तक। और यहां अगर चलेंगे तो इस साइन के साथ भी वही होने वाला है, साइन के साथ भी वही होने वाला है, पाई बाई टू इंटू में one plus one by two plus में वन बाई टू का स्क्वायर अप टू कहां तक चलेगा सर, ये इनफाइनाइट तक। हाँ बिल्कुल, इसमें जो देखोगे तो अगला बट्टा पिछला आ रहा है वन बाई टू, अब वन बाई टू आने का मतलब ये हो गया सर जीपी सीरीज, और जीपी सीरीज में इनफाइनाइट जीपी हो गया क्योंकि ये इन्फिनिटी पर जाके रुक रहा है। अगर ये इनफाइनाइट जीपी है, इसके सम का फॉर्मूला होता है एस बराबर में ए बट्टा वन माइनस में आर, एस बराबर में ए बट्टा वन माइनस में आर, एस बराबर ए बट्टा वन माइनस में आर, एस बराबर ए बट्टा वन माइनस में आर। इसका मतलब जो है, इसका मतलब जो है।
हम यहाँ पर से कह दे कॉस पाई बट्टा टू को छोड़ दूं, ए कितना है सर, ए हमको दिख रहा है सर इसमें वन, आर हुआ अगला बट्टा पिछला, ए हो गया वन, अगला बट्टा पिछला हो जाता है वन बाई टू, तो one minus one by two. ये आपके सामने कहानी तैयार है। सेम बात होगी साइन के साथ भी, साइन का एंगल भी पाई बाई टू है बिल्कुल। आ, उसके बाद यहां पर से देखेंगे तो ए वन बट्टा में one minus R one by two, ऐसा। ठीक है बंधु, अब ये बन जाएगा नीचे हाफ। हम यहां से ये कह सकते हैं इसका मतलब कि कॉस अपने पास में लिखा हुआ है सर पाई बाई टू है, इंटू वन अपॉन हाफ आ जाएगा नीचे, आ प्लस में आयोटा साइन पाई बटा टू है और यहाँ पे आ जाएगा one by one by one plus one by two. यहाँ से ये कह सकते हैं यहाँ पर कि दो इसका भी कैंसिल इसका भी कैंसिल, तो हमारे पास रिजल्ट आ गया है कॉस पाई प्लस में iota sine pi, cos pi plus में iota sine pi, cos pi plus में iota sine pi. Cos pi का वैल्यू आ जाता है अपने पास माइनस वन और प्लस में आयोटा इंटू जीरो यानी कि माइनस वन। ये आपका परफेक्ट आंसर हुआ, मीन्स यही इसका प्रूफ हुआ। समझ रहे हैं बात? बहुत डिफिकल्ट चीज़ नहीं, बहुत आसान है, सिंपल चीज़ें हैं, बस आपको प्यार मोहब्बत से इसको प्रैक्टिस करना। जितना प्यार मोहब्बत आपके साथ आप इसके साथ दिखाएंगे उतना ज़्यादा एग्जामिनेशन में अच्छे से लिख पाएंगे। और जितने भी क्वेश्चंस आपको यूट्यूब पे करवाए जा रहे हैं सारे क्वेश्चंस सेलेक्टेड क्वेश्चंस हैं एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। बहुत सारे बच्चे ये बोलते रहते हैं सर वीवीआई क्वेश्चंस अलग से करवा दीजिए। मेरे भाई जो भी इसके दौरान करवा रहा हूँ सारे वीवीआई सेलेक्टेड क्वेश्चंस हैं, आप इसको प्रैक्टिस कर लेंगे, आपका एग्जामिनेशन में जय जयकारा हो जाएगा। इस बात को आप समझ के चलिएगा। आइए सर हमें सॉल्व करना है x का पावर फाइव प्लस वन बराबर में जीरो। बहुत बढ़िया है, बहुत सुंदर है। इसके लिए आपको थोड़ा सा बात आपको समझना है, एक थोड़ा सा चीज समझ के चलना है कि x या अगर आपको बोला जाए यहां पर से कि वन का पोलर फॉर्म बताओ, वन का पोलर फॉर्म तो होता है भैया cos zero plus iota sine zero, याद रखना है। और इसका जनरल पूछेगा, जनरल इसका मतलब क्या बताया था हमने, जनरल फॉर्म का मतलब होता है एंगल में टू एन पाई जोड़ना है। यहाँ पर क्या है सर अपने पास में टू एन पाई जोड़ना है जीरो में तो टू एन पाई ही रहेगा, और प्लस में iota sine two n pi, ये हो गया मामला आपके पास। उसके बाद अगर हम बात करेंगे माइनस वन, तो माइनस वन का जनरल नॉर्मल फॉर्म होता है। नॉर्मल फॉर्म का मतलब हुआ कि भैया प्रिंसिपल वाला केस जो होता है वो ये होता है। अगर इसका आपको चाहिए जनरल फॉर्म।
तो उस केस में आपको इसके एंगल में टू एन पाई जोड़ना होगा, टू एन पाई जोड़ना होगा, पाई पहले से टू एन पाई जोड़ दो। इसका क्या लाभ उठाएंगे, तो जब कभी भी आपको इस टाइप का इक्वेशन दिया होगा, इसको सॉल्व करने के लिए बोल देगा, तो यहाँ पर एक वैल्यू से काम नहीं चलेगा, यहाँ पर एक वैल्यू से काम नहीं चलेगा, आपको बहुत सारा वैल्यू चाहिए होगा, मतलब एटलीस्ट पांच वैल्यू तो चाहिए, पांच पावर रखा हुआ है तो, तो उस केस में हम जनरल केस का इस्तेमाल, सब जनरल फॉर्म है, ये पार्टिकुलर फॉर्म है, ये जनरल फॉर्म है, ये पार्टिकुलर फॉर्म है, ये जनरल फॉर्म एन वाला है तो जनरल फॉर्म। तो इसको कैसे सॉल्व किया जाए, तो देखो हमारे पास में x का पावर फाइव इज प्लस में वन इज इक्वल टू जीरो है, इसका मतलब x का power five is equal to minus one लगाओगे। अब माइनस वन का जनरल फॉर्म याद रखना आप, माइनस वन का जनरल फॉर्म है कॉस टू एन पाई, चाहो तो इसको एक स्टेप बढ़ा भी सकते हो, वैसे देखो इसको एक स्टेप बढ़ा देते हैं, कॉस हम लिख सकते हैं इसको two n plus one into pi common लेकर के, अब plus iota into sine two n pi two pi आप two n plus one pi two n plus one pi pi common लेकर के, ये ज़्यादा बेटर बनेगा, यहाँ पर राइट इस्तेमाल करने में अच्छा रहेगा। कॉस हमारे पास में हो गया sir two n plus one into pi plus में iota sine two n plus one into pi. अब यहाँ पर पावर पाँच जो है उस साइड जाएगा तो एक बट्टा पाँच बना दोगे, पावर इस साइड से उस साइड ट्रांसफर करने पर रेसिप्रोकल हो जाता है। क्या मतलब आप यहाँ से कह सकते हो सर कॉस अपने पास आएगा two n two n plus one into pi plus में iota sine two n two n plus one two n plus one into pi का होल पावर वन बाई फाइव है। पावर चढ़ गया इसके एंगल के मल्टीप्लाई में, एंगल के मल्टीप्लाई में चला गया तो हमारे पास में आ गया sir cos two n plus one into pi by by five, क्योंकि वन बाई फाइव से मल्टीप्लाई होने का मतलब डिवाइड में ही आना होता है। अब प्लस में iota sine two n plus one into pi बट्टा में फाइव। अब आपको पांच सॉल्यूशन चाहिए, एन का वैल्यू जीरो से स्टार्ट करना और चार तक लेके चलना, पांच सॉल्यूशन, हमेशा एन का वैल्यू जीरो से स्टार्ट करना है। तो यहाँ पर पुट कर दीजिएगा एन के जगह पर जीरो, एक, दो, तीन और चार, चार तक आपको पुट कर देना है। तो क्या बनेगा इस सीन इसमें, तब जीरो पुट करोगे तो क्या होगा इसका मतलब, याद देना रूट्स आर, रूट्स आर का मतलब हुआ एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा सर, जीरो पुट कर दिए खत्म, तो हमारे पास हो गया सर कॉस पाई बट्टा फाइव अब प्लस में आयोटा साइन पाई बट्टा फाइव।
फिर एक लगाओगे यहाँ पर से तो दो एक तीन पाई बटा पाँच, तो कॉस हो जाएगा थ्री पाई बटा फाइव, अब प्लस में sir iota into sine three pi बटा फाइव, उसके बाद फिर प्लस, सॉरी अब अगर हम रख देंगे दो रख दिए, दो एक रख दिए हैं, दो रखेंगे, चार एक पाँच हो जाएगा, दो रखेंगे तो पाँच, पाँच पाँच कट जाएगा, ये हो जाएगा अपने पास में कॉस पाई, अब प्लस में आयोटा साइन पाई, दो रख दिए हैं, अब तीन रखिए तो तीन दूना छः एक सात, कॉस हो गया अपने पास में सेवन पाई बटा फाइव, अब plus iota sine seven pi बटा फाइव, रख दिए चार, नहीं तीन रखे हैं आप, अब चार रखेंगे तो क्या बन जाएगा अपने पास में कॉस चार दूना आठ एक नौ, नाइन पाई बटा फाइव, अब प्लस में आयोटा साइन नाइन पाई बटा फाइव। इस प्रकार से मामला आपके सामने है। तो हम यहाँ पर से अगर देखें तो ये हमारा सॉल्यूशन हुआ। आप चाहो तो इसको ब्रेक कर सकते हो, इसको लिख सकते हो pi two pi minus pi बटा फाइव, टू पाई माइनस पाई बटा फाइव। जैसे मैं यहाँ पर रफली करके दिखा दूँ थोड़ा सा कि अगर कॉस आपको नाइन पाई बटा फाइव को तोड़ने का इच्छा हो तो आप लिख सकते हैं इसको कॉस टू पाई माइनस में पाई बटा फाइव, ये हो जाएगा कॉस पाई बटा फाइव। उसके बाद साइन को ब्रेक करेंगे, साइन नाइन पाई बटा फाइव को, नाइन पाई बटा फाइव को, तो उस केस में बन जाएगा अपने पास माइनस में साइन साइन पाई बटा फाइव। तो ये अगर ब्रेक कर दीजिएगा तो ये इसके तरह हो जाएगा बट माइनस हो जाएगा, यानी कि दो केस बन जाएगा, प्लस माइनस का एक सोल्यूशन आ जाएगा। और जब इसको ब्रेक करिएगा तो इसके तरह हो जाएगा। अगर आपको इच्छा हो तो ब्रेक कर सकते हैं। समझ रहे हो बात? मैं अभी ब्रेक करके दिखा दूं, चलो दिखाई देता हूं। यानी कि आप यहां पर से कॉस पाई बटा फाइव अब प्लस में आयोटा साइन पाई बटा फाइव को छोड़ दो, छोटा छोटा वाला जो एंगल है उसको छोड़ देना है, थ्री वाले को भी छोड़ दो, थ्री पाई बटा फाइव अब प्लस में आयोटा साइन थ्री पाई बटा फाइव। उसके बाद सर यहाँ पर कॉस पाई अब प्लस में आयोटा साइन पाई को छोड़ दो। अब मैं क्या बताऊं यहाँ पर से कि आपको हमने तो ब्रेक करके ही दिखा दिया यहाँ पर कि ये वाला जो है अपने पास सात वाला क्या हो जाएगा, सेवन होगा यहाँ पर तो हो जाएगा two pi minus three pi बटा फाइव, दस में से चला जाएगा। इसका मतलब यहाँ पर से ये बन जाएगा सेम यही बट माइनस में, क्योंकि फोर्थ क्वाड्रेंट में जाता है। तो इसका मतलब ये वाला पार्टी जो है यहाँ ले आते हैं और ये वाला पार्टी यहाँ ले आते हैं, तो ये एक दूसरे का मतलब माइनस में आ जाएगा, बातें सब सेम रहेगी बट बीच में आ जाएगा माइनस ऐसे।
या फिर अगर आपको लिखना हो तो आप ऐसे भी लिख सकते हो इसको, इस सबको फिर से उतार दो बस, उसके बाद जो है इसी में कर दो प्लस माइनस, इसी में कर दो प्लस माइनस, हो गया। पांच सॉल्यूशन आपके सामने तैयार है। ये भी आंसर परफेक्ट है और इसके बाद ये भी आंसर जो वो परफेक्ट है, कोई दोनों में अंतर नहीं है, दोनों सेम ही चीज। आप इतना पर भी छोड़ोगे तब भी चलेगा, कोई आपत्ति नहीं। अगले क्वेश्चन पे अगर हम आते हैं तो अगला क्वेश्चन अपने पास में x का पावर अपने पास नाइन है, माइनस में x का पावर फाइव प्लस में x का पावर फोर माइनस वन बराबर जीरो। बहुत सुंदर है। यहाँ पर देखो सॉल्व करने का तरीका क्या होगा इसका, पहले x का पावर चार कॉमन ले लो तो x का x minus one हो जाएगा, यहाँ पर x का पावर चार माइनस वन बराबर जीरो, x का पावर फोर हो जाएगा यहाँ पर, हाँ x का पावर पाँच कॉमन होगा मेरे भाई, सॉरी, यहाँ पर x का पावर पाँच कॉमन हो जाएगा, x का पावर फाइव, तो यहाँ पर से आ जाएगा x का पावर फोर माइनस वन और उसके बाद जो है x का पावर फाइव प्लस वन बराबर जीरो। तो यहाँ से दो फैक्टर बना, x का पावर फोर माइनस वन बराबर जीरो, यानी कि x का power four is equal to one, x का power four is equal to one. तो इसके अकॉर्डिंग अगर हम चलें तो हम यहाँ से कह सकते हैं x का power four is equal to cos two n pi plus में iota sine two n pi. बहुत बढ़िया, ये पावर को पावर में मत समझ लेना इसको, टू एन पाई। यहां से हमारे पास x is equal to में cos two n pi plus में iota sine two n pi का पावर एक बट्टा चार, पावर आ जाएगा फिर एंगल के मल्टीप्लाई में, मतलब एंगल्स इसके चार से डिवाइड हो जाएंगे, इसका मतलब एन पाई बट्टा टू हो जाएगा, दो पहले से भी है ना, आयोटा साइन एन पाई बट्टा टू हो जाएगा। अब इसमें पावर चार था, इसका मतलब हम यहाँ से कह सकते हैं पावर चार था, मतलब यहाँ से हम कह सकते हैं पावर चार है, तो हम कह सकते हैं इसका मतलब कि भैया हमें n का value zero one two and three put करना बस। यानी कि यहाँ पर से अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पुट करना हमें n का वैल्यू, सर n का वैल्यू जीरो वन टू एंड चार तो पूछना है, पुट करना तो जीरो से लेके तीन तक। हम यहाँ पर से पाएंगे सर x का वैल्यू कितना, जब जीरो पुट करिएगा यहाँ पर तो ये मामला जीरो हो जाएगा, कॉस जीरो प्लस में आयोटा साइन जीरो, कॉस जीरो का वैल्यू वन होता है, बात खत्म, मतलब पहला पार्टी आपका वन हो चुका है। अगर हम वन रखेंगे तो cos pi by two plus iota sine pi by two हो जाएगा, कॉस पाई बाई टू और प्लस में iota sine pi by two हो जाएगा।
उसके बाद अगर हम बात करेंगे दो रखेंगे तो क्या हो जाएगा, दो दो कैंसिल हो जाएगा, यानी कि अपने पास आ जाएगा पाई कॉस पाई और प्लस में आयोटा साइन पाई। उसके बाद हम बात करेंगे यहाँ पर से दो हो गया, तीन पे आ जाओ, थ्री पाई बटा टू आ जाएगा, कॉस थ्री पाई बटा टू और प्लस में आयोटा साइन थ्री पाई बटा टू। कुल मिलाकर के चार सॉल्यूशन यहाँ से आ चुके। ठीक है बंधु, ये चार आपके पास सॉल्यूशन आ चुके। अब बच गया रेस्ट हमारे पास में भी दूसरा इक्वेशन, दूसरा फैक्टर नहीं यहाँ पर, दूसरा फैक्टर का मतलब दूसरा इक्वेशन, यानी कि अगर हम बात करेंगे x का पावर फाइव अब प्लस वन बराबर में जीरो। अच्छा ये क्वेश्चन आप देखो, आ, ये क्वेश्चन देखो भैया, ये जस्ट हमने पिछला करवाया, ये तो सेम ही है, x का पावर फाइव प्लस वन, मतलब इस चीज को आपको फिर से यहाँ पे लाके लिख देना है। सेम चीज यहाँ पर आपको कॉपी करके लिखना है, कुछ भी नया नहीं करना है। यहाँ पर आपको सेम कॉपी करना है, कॉपी कर दीजिएगा पिछला क्वेश्चन, कॉपी करना आपको यहाँ पर से पिछले क्वेश्चन। समझ रहे हो बात, कोई आपत्ति नहीं, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। इस लेक्चर में हम तीन ही क्वेश्चन रखने वाले हैं, इस लेक्चर में इतना ही क्वेश्चन रखेंगे। फिर मुलाकात करेंगे हम आपसे अगले लेक्चर में, जिसमें हम लोग De Moivre's Theorem के ऊपर जो प्रॉब्लम्स है उसका सेकंड पार्ट लेके आएंगे। तब तक घर पर रहिए, मुस्कुराते रहिए, खूब मन लगा के पढ़ते रहिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करते जाइएगा और नए बच्चे जुड़ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। Bye bye.